गाइज आज की वीडियो केवल उन लोगों को देखनी चाहिए जिनके अंदर पेशेंस है। अगर आपके अंदर पेशेंस है तो इस स्ट्रेटजी से आप 98% एक्यूरेसी निकाल सकते हो, 98%, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो को ध्यान से देखिए, 98% एक्यूरेसी इस सेटअप पर मिलने वाली है। बाय और सेल का सिग्नल मिलेगा। जैसे ये सेल का सिग्नल वैलिड है, ये बाय का सिग्नल फेक है, नहीं लेंगे, ठीक है। तो सब कुछ समझेंगे कि एंट्री कैसे लेनी है, एग्जिट कैसे होना है, टारगेट और स्टॉप लॉस, सब कुछ। तो वीडियो को अगर आपके अंदर पेशेंस है, देखो पेशेंस की रिक्वायरमेंट इसलिए पड़ेगी क्योंकि इस पर हो सकता है किसी दिन ट्रेड ना मिले, ठीक है। तो जिस दिन ट्रेड नहीं मिलेगा, जैसे कंसोलिडेट मार्केट रहेगी, ठीक है, जैसे यहाँ पर देखो, ठीक है, इसमें ट्रेड नहीं मिला तो कोई बात नहीं, जब ट्रेड नहीं मिले तो ट्रेड नहीं लेना है, लेकिन जब मिलेगा तो वो पिछले दिन का प्रॉफिट आपका लेकर आ जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो को ध्यान से वॉच कीजिए, बहुत सिंपल और बहुत आसान स्ट्रेटजी है। देखो बाय साइड और सेल साइड दोनों अपन समझेंगे, टारगेट और स्टॉप लॉस सब कुछ देखेंगे, indicator की सेटिंग देखेंगे, साथ में रूल देखेंगे, ठीक है। तो रूल कंपलसरी है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। और नोट्स की वैसे तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी आप चाहें तो बना सकते हैं, क्योंकि सेटअप बहुत सिंपल है, आप इजीली समझ जाओगे। देखो सेल साइड एंट्री लेने के लिए सेल का इस तरीके से सिग्नल मिलेगा, ठीक है। थोड़ी सी भी अगर आपके अंदर बुद्धि है तो आप इस सेटअप से 90 प्लस एक्यूरेसी बहुत ईजीली निकाल पाओगे, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है ध्यान से। देखो रूल ज़रूर फॉलो करने हैं। सेल का सिग्नल मिला, ठीक, सेल का सिग्नल मिला, इस कैंडल पर मिला है अपन को, यहाँ पर अपन एंट्री बना लेंगे, ठीक है। और ये कैंडल अगर देखें तो कितने बजे की है, ये है दो अड़तालीस की, ठीक है। क्या करना है, सेल साइड की एंट्री के लिए पुट साइड अगर अपन को एंट्री लेनी है तो पुट साइड की एंट्री के लिए एक चीज का ध्यान रखना, यहाँ पर नीचे ब्लैक कलर की लाइन दिख रही है ये वाली, ठीक है, और ये रेड कलर की दिख रही है, तो रेड कलर पे होनी चाहिए, ठीक है, रेड कलर पर होनी चाहिए लाइन ये ब्लैक वाली, या इससे प्लस होनी चाहिए। तो इससे प्लस है या इसके आसपास है और सेल का सिग्नल मिल जाता है, ठीक है, तो अपन पुट साइड की एंट्री लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। बाय साइड की एंट्री के लिए ठीक इसी तरीके से समझ लो, बाय साइड की एंट्री के लिए ये ब्लैक लाइन इस ग्रीन लाइन के नीचे होनी चाहिए, लाइन के नीचे होनी चाहिए या इसके आसपास होनी चाहिए, तभी बाय की एंट्री लेनी है, नहीं तो नहीं लेनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर नीचे है, इसमें बाय का सिग्नल अपन को मिला है, ठीक है, इस कैंडल पर। अब यहाँ एंट्री लेनी है नहीं लेनी, ठीक है, इस पर एंट्री नहीं लेनी, क्यों नहीं लेनी वो भी आगे समझेंगे। फिलहाल बेसिक कंसेप्ट इतना समझ लो कि इसके नीचे ग्रीन लाइन के नीचे या इसके आसपास होनी चाहिए, ठीक है, तो अप साइड का ट्रेड लेंगे, और यहाँ पर रहेगा तो अपन डाउन साइड का ट्रेड लेंगे, ठीक है। अब ये क्या है, ये है आरएसआई, ठीक है, ये वाली जो है ये है ओवरबॉट जोन और ये जो ग्रीन लाइन है ये है ओवरसोल्ड जोन, ठीक है। बस बहुत सिंपल है, बेसिक कंसेप्ट आप समझ गए। अब indicator सेटअप करते हैं, उसके बाद देखते हैं चार्ट को एक बार रिफ्रेश करते हैं। कर दिया रिफ्रेश। जैसे आज का ट्रेड आप देखोगे, ठीक है, आज का ट्रेड देखो, यहाँ पर signal मिला इस कैंडल में, ठीक है, बाय का signal मिला। यहाँ आप देख रहे हो इससे पहले ये ग्रीन लाइन के पास में है, तो यहाँ पर अपन एंट्री बनाएंगे और ये प्रॉफिट अपन जनरेट करेंगे, ठीक है। सेल का signal इस कैंडल पर मिला, लेकिन यहाँ देखोगे तो ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ठीक है, तो ये सेल का signal अपन नहीं करेंगे। ये बाय का signal मिला, ठीक, ये अपन नहीं करेंगे, ठीक है, अपन ये वाला प्रॉफिट जनरेट करेंगे, इसमें ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो अपना सेटअप क्योंकि अलाउ कर रहा है, अपना सेटअप कहाँ बता रहा है, अपना सेटअप बता रहा है ये वाला ट्रेड करेंगे, ये नहीं करेंगे, ठीक है, ये भी नहीं करेंगे, ठीक। कंप्लीट समझ में आया। चलिए एक दो और देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद सेटअप करते हैं। यहाँ पर देखो बाय का signal मिला, ये नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पर सेल का signal मिला, ये भी नहीं करेंगे। ये बाय का signal मिला, ये भी नहीं करेंगे। सेटअप नहीं अलाउ कर रहा तो नहीं करना, ठीक है, जब सेटअप अलाउ करेगा तभी करेंगे। सेल का signal मिला, नहीं करना, ठीक है, ये सेल का signal मिला, नहीं करना है। ये बाय का signal मिला, ठीक है, ये यहाँ पर बाय का signal मिला, ये अपन करेंगे और ये प्रॉफिट आप देख रहे हो जनरेट होता है, ठीक है। चलिए, और इससे भी ज़्यादा एक्यूरेसी वाला अगर आप सेटअप चाहते हो, ठीक है, तो इस वीडियो को अगर आपने 1000 लाइक कर दिया ना, तो अगली वीडियो में बिना किसी indicator के केवल वॉल्यूम का यूज़ करके अपन एक सेटअप डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो अपना फेवरेट सेटअप है, बिल्कुल फेवरेट सेटअप है जिस पर अपन ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इस वीडियो पर 1000 लाइक चाहिए। चलिए, यहाँ पर सेल का signal मिला, यहाँ पर देखो ये अपन नहीं करेंगे, ठीक है, बाय का ये फेक है, ये signal अपन नहीं करेंगे क्योंकि सेटअप अलाउ नहीं कर रहा और फेक signal है, आपको पता है, जाहिर सी बात है, ठीक है। चलिए और देखते हैं, यहाँ पर देख लो, ठीक है, ये बाय का signal देखो फेक signal है ना, ये ये बाय का signal फेक signal है, ये सेल का signal यहाँ पर मिला, ठीक है, इसको आप कर सकते हो, लेकिन अभी रूल फॉलो करोगे तब। फिलहाल अगर बिल्कुल बिगनर हो तो ये ट्रेड फिर नहीं करना है, आप कर नहीं पाओगे, ठीक है, तो ध्यान से देखो। उसके बाद और देख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं मिला है, यहाँ पर देखते हैं सेल का signal ये फेक signal है, ये बाय का signal ये भी फेक signal है, नहीं करेंगे, ठीक है। और देखेंगे तो और कहाँ पर है, और देखेंगे तो यहाँ पर सेल का है, ये फेक signal है, ये बाय का फेक signal है, मतलब सेटअप के अकॉर्डिंग नहीं है तो फेक signal है, ठीक है। यहाँ पर बाय का signal ये फेक है, ये देखो, ठीक है, बाय का signal फेक signal है, सेल वाला signal ये ठीक है, तो यहाँ पर अपन कर सकते हैं एक छोटी सी स्कैल्पिंग, ये वाला ट्रेड अपन एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए और देख लेते हैं, बिल्कुल सिंपल है, आसान है। यहाँ पर देख लो, ये देखो सबसे बढ़िया ट्रेड, यहाँ पर बाय का signal मिला, सेटअप बता रहा है कि फेक signal है ये, तो बाय अपन नहीं करेंगे। अब इससे ज़्यादा एक्यूरेसी और क्या चाहिए आपको? सेटअप ने बता दिया कि ये फेक signal है। क्या है ये? फेक signal, फेक signal, तो अपन को ट्रेड यहाँ पर नहीं लेना है कॉल साइड का। लेकिन आप देखोगे कि कैंडल कह रही है गैप अप है, लोगों के दिमाग में है कि मार्केट गैप अप है, बुलिश कैंडल बनी है, मारूबोजू बनी है, अब यहाँ से भाग जाएगा, दुनिया भर की बातें दिमाग में आती हैं, फेयर ऑफ मिसिंग आउट आता है, फोमो कि छूट ना जाए ट्रेड, तो यहाँ पर एंट्री लेते हैं। अपने सेटअप ने कहाँ पर signal दिया? यहाँ पर सेल का signal दिया। ठीक है, यहाँ पर ये कंफर्म signal है, एक्यूरेट signal है, यहाँ पर अपन एंट्री बनाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो ये इससे अपसाइड है, ठीक है, इस पर है ये, और यहाँ पर सेल का signal मिला और यहाँ से फिर ये प्रॉफिट अपन जनरेट कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर कट समझ में आ रहा है। अब इससे ज़्यादा एक्यूरेसी क्या चाहिए? देखो डेली ट्रेड नहीं मिलेगा, इसीलिए शुरू में ही बोला, ठीक है, शुरू में ही अपन ने डिस्कस किया कि पेशेंस अगर है इंतज़ार करने का तो फिर इस वीडियो को देखना, सबके लिए ये वीडियो नहीं है। ये देखो फेक signal, ठीक, यहाँ पर ये फेक signal है, सेटअप ने बता दिया ना ये फेक signal है। यहाँ पर देखो कोई ट्रेड नहीं मिला, कोई दिक्कत नहीं है, कंसोलिडेट मार्केट है। देखो जब ट्रेड मिले एक्यूरेट मिले, ये देखो फेक signal, बाय का signal, ये फेक signal, सेल का signal नहीं करना, बाय का signal नहीं करना, जब सेटअप अलाउ करे तभी अपन को ट्रेड करना है। चलिए अब सेटअप लगाकर देखते हैं, ठीक है, उसके बाद और देखेंगे, बैक टेस्ट कर लेंगे। टाइम फ्रेम का सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, टाइम फ्रेम इसमें ध्यान रखना, अभी डिस्कस करेंगे अपन सारी चीज़ें। पहले सेटअप लगाते हैं। देखो यहाँ से रिमूव indicator करेंगे, देखो यहाँ से रिमूव indicator कर देंगे, यहाँ से indicator रिमूव कर दिया, रिमूव कर दिया, चार्ट को रिफ्रेश कर देते हैं। चलिए अब देखिए tradingview की वेबसाइट है, bank nifty का चार्ट है, फ्री का indicator है, ठीक है। indicator के सेक्शन पर टच करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे रेंज, ठीक है, रेंज, उसके बाद स्पेस देंगे, फिर लिखेंगे फिल्टर, ठीक है, रेंज फिल्टर। तो यहाँ पर बहुत सारे indicator आते हैं, लेकिन अपन को ये यूज़ करना है range filter buy and sell signal five minute strategy, ठीक है, ये वाला। तो ध्यान से देख लो, ये वाला ही यूज़ करना है अपन को। ये पैब लॉजेस करके है नाम जिन्होंने जनरेट किया होगा, ठीक है। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे ये लग जाएगा। अब यहाँ ध्यान से देखना, bank nifty का चार्ट है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ नहीं करना है, ठीक है।
चलिए अब इसकी सेटिंग पर टच करेंगे। सेटिंग पर यहाँ पर टच करेंगे। अब यहाँ पर देखो सिंपल indicator क्या है, क्या कह रहा है indicator. indicator में यहाँ आप ध्यान से देखोगे तो एक रेंज बनी हुई आपको दिखती है, ठीक है। जैसे ये देखो, ये कलर दिख रहा है ना, ये रेंज बनी हुई दिख रही है आपको। जब ये ब्रेक होती है तो बाय सिग्नल मिलता है और इधर को ब्रेक होगी तो सेल सिग्नल मिलता है। जैसे यहाँ पर देखो रेंज ब्रेक है, ये रेंज ब्रेक हुआ तो बाय सिग्नल मिला, ठीक है, इधर ब्रेक हुआ तो सेल सिग्नल मिला। तो रेंज जब ब्रेक हो तो रेंज जब ब्रेक होती है, जैसे एक रेंज बन जाती है मार्केट में, आपको भी पता है कि जब रेंज में मार्केट रहती है उसके बाद ब्रेकआउट होता है तब अपन को बढ़िया ट्रेड मिलते हैं और बढ़िया प्रॉफिट होते हैं, ठीक है। तो स्कैल्पिंग करने के लिए ही भी जब तो स्कैल्पिंग करने के लिए भी ज़बरदस्त सेटअप है और बड़े प्रॉफिट के लिए भी ज़बरदस्त है, ठीक है। तो चलिए इतना समझ में आ गया। अब इसकी सेटिंग कर लेते हैं। आप चाहो तो इसको इस तरीके से रख सकते हो, लेकिन यहाँ पर सेटिंग कर लोगे तो बहुत अच्छी बात रहेगी। टाइम फ्रेम ज़रूरी है, ठीक है। टाइम फ्रेम इसमें पाँच मिनट बताया है, लेकिन पाँच मिनट यूज़ नहीं करना है। यहाँ पर देखो रेंज फिल्टर लिखा हुआ है, ठीक है, इसको आप अनचेक कर सकते हो। यहाँ हाई टारगेट लिखा हुआ है, इसको अनचेक कर सकते हैं, इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे, सॉरी इसको नहीं हटाना और इसको हटा देंगे, ठीक है। इसमें दो चीज़ें रखेंगे अपन जो अपन को चाहिए, ठीक है, बाय और सेल सिग्नल ये वाला रहेगा, बाकी सारा अनचेक कर देंगे, ठीक है। इसको अनचेक कर देते हैं, इसको अनचेक कर दिया, इसको अनचेक कर दिया। अनचेक करने के बाद में, ठीक है, यहाँ पर देख लो ये हटा दिया, बाय और सेल सिग्नल जो है अपन रखेंगे, बाकी सारी चीज़ें अपन अनचेक कर देंगे। उसके बाद ओके कर देते हैं। ओके कर दिया, बस देखो क्लियर कट आ गया अपने सामने। अब यहाँ पर देखो हर बाय और हर सेल पर एंट्री नहीं लेनी। फिल्टर कैसे करना है, फिल्टर करने के लिए आपको पता है बहुत मशहूर indicator है, उसका यूज़ अपन करेंगे, ठीक है। जैसे ये सेल का ट्रेड लेना है कि नहीं लेना, बाय वाला ट्रेड लेना है कि नहीं लेना, एंट्री को फिल्टर करना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो फिल्टर नहीं करोगे तो फिर एक्यूरेसी नहीं निकलेगी। तो अगर एक्यूरेसी चाहिए तो रूल को फॉलो करना है, ठीक है। तो सबसे पहले एंट्री को फिल्टर करते हैं। फिल्टर करने के लिए यहाँ indicator के सेक्शन पर टच करेंगे और यहाँ लिखेंगे आर एस आई, ठीक है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, ठीक है। ये वाला indicator अपन को यूज़ करना है, ठीक है, इस पर ये वाला ध्यान से देख लीजिए, स्टेप बाय स्टेप देखना है वीडियो को और रूल साथ में नोट कर लेना, ठीक है। ये वाला चलिए इस पर क्लिक करते हैं, ये लग जाएगा। क्लिक कर दिया, अब देखो ये क्लिक कर दिया तो इस तरीके से आर एस आई आ गया। आर एस आई में सिंपल आप देखोगे बेसिक, तो यहाँ पर एक 70 पर ये लाइन होती है डॉट डॉट की, इससे प्लस होना चाहिए या इस पर होना चाहिए, ठीक है, तब अपन को पुट साइड की एंट्री लेनी है, यानी ओवरबॉट जोन में रहेगा तब अपन पुट साइड की एंट्री लेंगे, और ओवर सोल्ड जोन में रहेगा, ये वाली जो लाइन देख रहे हो 30 वाली, ठीक है, इस पर रहेगा या इससे नीचे रहेगा, ओवर सोल्ड जोन में रहेगा तब अपन कॉल साइड की एंट्री लेंगे। अब यहाँ कॉल साइड की एंट्री ली है क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो ओवर सोल्ड जोन में है, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं यहाँ पर, इसी तरीके से आप देखोगे जैसे यहाँ पर एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है, यहाँ पर भी नहीं लेनी, यहाँ पर भी एंट्री नहीं लेनी, एंट्री जहाँ पर लेनी है, ठीक है, जैसे आपने ये वाला ट्रेड देखा, अभी यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं है, ठीक है, यहाँ पर भी कोई ट्रेड नहीं है, यहाँ पर भी कोई ट्रेड नहीं है, और इसमें भी कोई ट्रेड नहीं है, यहाँ भी नहीं है, ठीक है। जब आप देखोगे बड़े प्रॉफिट जहाँ पर निकलते हैं, ठीक है, मतलब एक्यूरेट सिग्नल अपन को चाहिए कि अपन एंट्री ले तो मार्केट अपने फेवर में चले, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर, ठीक है, ये देखो ये ओवरबॉट जोन में आ गई, बाय का सिग्नल मिला, अपन नहीं करेंगे, यहाँ पर सेल का सिग्नल मिला, ये प्रॉफिट निकालेंगे, ठीक है। तो उसके बाद आरएसआई की सेटिंग कर लेते हैं अब, ठीक है। वैसे तो सेटिंग की वैसे तो इसमें सेटिंग की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अगर आपको बाय डिफ़ॉल्ट समझ आता है तो, ठीक है। थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ देखो आरएसआई अपर बैंड है, ठीक है, इस पर टच करेंगे डॉट डॉट पर, इसको लाइन कर देंगे और यहाँ पर जो कलर है इसको अपन ग्रीन कर देंगे, थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा देंगे, ठीक है, लीजिए इस तरीके से। और फिर यहाँ पर आरएसआई लोअर बैंड है, इसका कलर अपन रेड कर देंगे, थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा देंगे, ठीक है, और यहाँ पर जो है इसको लाइन कर देते हैं, ठीक है। या फिर इसका आप कलर चेंज कर सकते हो, आप साइड वाले का कलर, क्योंकि यहाँ से अपन को पुट बाय करना है तो इसका रेड कर लेते हैं, ठीक है, और इसका कलर अपन ग्रीन कर लेंगे, लीजिए, ठीक है, बस ये कर देंगे ओके। अब ये जो लाइन दिख रही है आपको ब्लू कलर की, इसका कलर आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, ठीक है, ये वाला है, इसको आप ब्लैक कर सकते हो, विजिबल रहनी चाहिए, कुल मिलाकर बात ये है बस, ठीक है, ओके कर दिया, बस ये सिंपल है। जब ओवरबॉट जोन में रहेगा कि खरीदारी ज़्यादा हो गई है, यहाँ से बिकवाली आनी चाहिए और सेल का सिग्नल मिलेगा तो अपन जो है पुट साइड एंट्री लेंगे। और जब ओवरसोल्ड जोन में रहेगा यानी बिकवाली ज़्यादा हो गई है, खरीदारी आनी चाहिए और बाय का सिग्नल मिलेगा तो अपन कॉल साइड एंट्री लेंगे, ठीक है। बस ये बिल्कुल सिंपल सेटअप है, इसका रूल भी साथ में समझना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि विदाउट रूल कोई भी सेटअप काम नहीं करता। देखो एक्यूरेसी निकालने के लिए ना सेटअप के बिहेवियर को, indicator के बिहेवियर को समझना पड़ता है, और indicator के बिहेवियर को समझने के लिए आपको कम से कम इस पर सत्तर पेपर ट्रेड वन लॉट से करने हैं, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो कि आज देखा है आज ही ट्रेडर बन जाएंगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, टाइम लगेगा, एक दो महीना लगाओ, सत्तर ट्रेड वन लॉट से पेपर ट्रेड करो और डेली अपने ट्रेड को लिखना है ताकि आप सेटअप के बिहेवियर को समझ पाओ, तभी आप इस सेटअप का यूज़ करना, ठीक है, नहीं तो आप एक्यूरेसी नहीं निकाल पाओगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई सवाल है कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।